इस फिल्म के सभी पात्र एवं घटनाएं काल्पनिक हैं, जिनका किसी भी व्यक्ति या वस्तु से कोई संबंध नहीं है। फिल्म के निर्माता किसी भी तरीके से किसी इंसान या किसी समुदाय, स्थान, जाति, धर्म, संस्था या व्यवसाय से जुड़े लोगों को बुरी तरीके से पेश करना या उनका अपमान करने का इरादा नहीं रखते हैं। हम जाति भेद के सख्त खिलाफ हैं। हम तंबाकू, शराब या नशीले पदार्थों के सेवन का भी समर्थन नहीं करते हैं।
सर, पता नहीं ये क्या करता रहता है, जब देखो चम्मच घिसता रहता है।
अच्छा है, काम में एंगेज रहता है, कम से कम नॉनसेंस तो क्रिएट नहीं करता है।
ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्ष्य मामृतात्। हर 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 महादेव।
आप बिराजे गंगा तट पे, नजर रखे हो हर संकट पे। आप बिराजे गंगा तट पे, नजर रखे हो हर संकट पे। जटधारी लटधारी हर पग पग साथ में डोले। बम बम बोले बोले काशी, हर हर गंगे बोले काशी। बम बम बोले बोले काशी, हर हर गंगे बोले काशी। भोले बड़ा दयावान है ना मिटने लकीर दे, जिद पे अगर आ जाए तो समंदर चीर दे। जय शंकर बोलो जमकर ना तीसरी आंख ये खोले। बम बम बोले बोले काशी, हर हर गंगे बोले काशी। ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली।
जय शंकर जय भोले जय जटाधारी, तूने रची है ये दुनिया सारी। भूत परेतन की नाचे है टोली, जब खेली जाती है काशी में होली। लाल गुलाल में लाल गाल पे लाली सामल डालूंगा, भरी है पिचकारी केसर के पानी से भिगा दूंगा। भांग पीऊंगा खूब घोट कर सबको संग पिलाऊंगा, आज होली ना छूटे जो ऐसा रंग लगाऊंगा।
ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली।
ओ थोड़ी मिला के मीठे रस में धोखे से भांग पिला दी, मुझको मजा आ रहा है ये कैसी मस्ती मिला दी। आया है झूम के फागुनवा भिगोए चोली मेरा बलमवा।
आया है झूम के फगुनवा भिगोए चोली मेरा बलमवा। होली है सरारा होली है, पुराना मानो रे तेरी होली है।
आया है झूम के फागुनवा भिगोए चोली तेरा बलमवा, तेरा बलमवा रे तेरा बलमवा रे, रेड येलो लेके ब्लू रंगवा लगाए रंग तेरा बलमवा रे तेरा बलमवा।
Kashi, Kashi.
बहुत चर्बी चढ़ गया है काशी, हाथ काट देंगे एक दिन।
लड़की को छेड़ने वाले छिछोरे, तुम का काटोगे हमारा हाथ? तुम और तुम्हारे दोस्त चूड़ी पहन लो बबीना।
बार बार हमें उंगली करना छोड़ोगे नहीं।
अगली बार बास करेंगे। आइंदा किसी से बदतमीजी की ना तो महादेव की कसम जिंदा फूक देंगे। आइए मैडम।
आइए मैडम।
फूकेंगे तो हम बेटा। क्या हुआ बे?
नहीं नहीं, कुछ नहीं।
Thank you.
अबे कितने रूखे आदमी हो बे, लड़की thank you बोल रही है तो बोलना चाहिए ना। वेकलम।
Welcome नहीं, welcome.
अरे जो भी होता है बोलना चाहिए था ना।
अच्छा एक बात बताओ।
हाँ।
तुम्हारे दोस्त ऐसे अकड़ा रहता है क्या?
ये बनारस है मैडम जी, यहाँ का कौआ भी मोर होता है।
ये कौन है?
करोड़पति हैं, आजकल राजनीति में हाथ आजमा रहे हैं। बलवंत पांडे नाम है इनका। मैडम जी आपको मालूम नहीं है, नोटबंदी के टाइम 1500 का जाने कितना नोट गंगा जी में बहवाया है। हमको तो लगता है कि मछली के पेट में हीरा रख के स्मगलिंग भी करता है।
अरे का खुसुर फुसुर कर रहा है ससुरा? मैडम जी आप इसकी बातों पे ज्यादा यकीन मत कीजिएगा, फिल्में देख देख के इसके दिमाग का शॉर्ट सर्किट हो गया है।
काशी, मैं नई खबर अखबार से हूँ। मैं अपने पेपर में तुम्हारे एक इंटरव्यू छापना चाहती हूँ।
इंटरव्यू हमारे बारे में का है?
क्योंकि मुझे लगता है कि तुम ही वो इंसान हो जो मुझे बनारस से रूबरू करा सकते हो।
मैडम जी अभी इंटरव्यू इंटरव्यू का वक्त नहीं है। वो कहा है कि घर पे बहुत काम छोड़ा है, बहुत लेट हो रहा है, फिर कभी।
ओके।
अरे राम प्यारी, बिना झुके तुम मानोगी नहीं।
अरे यार तुम्हारे पास कौन सा काम है, जाओ ना।
चलो बैठो रंगीला।
अरे जाओ ना।
रंगीला बैठ जाओ।
अरे अपना
मैडम जी मिलते हैं।
अरे यार सुंदर यार, बतिया लो यार, इंटरव्यू लेगी। आते हैं।
हाय काशी,
अरे आप यहाँ? ए छुटके पकड़ जरा, आइए। अरे ओ छुटका, ठीक से मार बास, काम चोरी मत करना साले।
कितना मुश्किल है ना तुम्हारा काम, एक इंसान को जलाना।
इंसान नहीं मुर्दा। आत्मा के निकलने के बाद शरीर का कोई मतलब नहीं है।
काशी, मैं अपने आर्टिकल में तुम्हारे बारे में लिखना चाहती हूँ।
हमारे बारे में कि एक डोम के बारे में?
तुम्हारे बारे में। डोम तो यहाँ कई हैं, लेकिन काशी तो सिर्फ एक ही है ना। अच्छा, तुम्हारे घर में कौन कौन है?
आइए आइए ना, ये हमारे बाबूजी है।
आज आने में इतना लेट काहे हो गया?
नहीं आज काम ढेर आ गया था।
अच्छा।
अरे आ गया तू बेटा।
और ये हमारी माँ है। और वो कहाँ गई? घर की बनरिया।
हाँ, अंदर।
गंगा, ए गंगा,
हाँ हाँ भैया।
लो आ गई। ये हमारी बहन है गंगा। और ये देवीना मैडम है, लखनऊ से आई है, बड़ी पत्रकार है।
अच्छा।
अखबार में हमारे बनारस के बारे में छापेंगी। चाय लेंगी मैडम आप?
अरे हम बनाते हैं ना भैया।
रहने दो, तुम्हारे हाथ का चाय एक बार जो पी लेगा सीधे घाट पहुंच जाएगा। <laughs>
<laughs> रहने दो काशी, चाय फिर कभी।
ठीक है मैडम।
वैसे काशी, तुम्हारे घर वाले बहुत अच्छे हैं।
घर नहीं मैडम, चिड़ियाघर है ये, और इस चिड़ियाघर की बनरिया ही गंगा।
भैया।
काशी, क्या मैं तुम सबकी एक फ़ोटो ले सकती हूँ?
हाँ काहे नहीं।
अरे रुको भाई, हमें जरा नया कुर्ता तो पहन लेने दो।
हाँ
अरे सुनो, वो नया का कुर्तवा लेके आओ ना।
हाँ
अरे रहने दो ना बाबूजी, क्या कुर्ता उड़ता।
हाँ हाँ। अरे तनी हम भी तो अपना बार बार झाड़ लेना।
हाँ झाड़ लो बाल, जैसे बाल झाड़ने से सीरी देवी लगने लगोगी।
हाँ
चलो आ जाओ।
और
अरे भगवान ने जैसे थोपड़ा दिया वैसी तो लगोगी ना।
हाँ।
आओ जल्दी सब लोग, चलो आ जाओ। गंगा फोटो खींचते, सिनेमा नहीं बन रहा है यहाँ। हाँ जी मैडम।
हाँ।
काशी स्माइल। अच्छा काशी, मैं चलती हूँ।
अच्छा मैडम,
तो तुम मुझे बनारस कब घुमा रहे हो?
जवाब कहे।
तो ठीक है, कल सुबह 10 बजे घाट पे। Okay bye.
ए हीरो, अरे इधर उधर क्या देख रहे हो? तुम ही से कह रहे हैं।
अरे हाँ भैया, आज तो सही में हीरो लग रहे हो।
सच?
हाँ।
अरे मैडम को घुमाने जा रहे हो, इसमें इतना सजने की क्या जरूरत है?
जब बोलिएगा कफन धोलिएगा, तेल चिपोर के तिलचट्टा बन जाए।
अरे भाई, तो इसमें इतना भड़कने की क्या जरूरत है? जाओ जाओ, मैडम इंतजार कर रही होगी बेटा, जाओ।
ट्यूबलाइट की असफलता से निराश होकर अभिनेता सुहेल खान बिरयानी।
अरे अखबार में कहाँ पढ़ रहे हो गुरु, आज का ब्रेकिंग न्यूज तो सामने से आ रहा है।
अबे कौन लौंडा? अबे काशी, अरे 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 अरे, जियो राजा।
क्या बात है काशी भैया, आज तो पूरा ऊपर से नीचे तक चमक रहे हो।
बनारस की सारी बिल्लियां एक तरफ और तुम साले 5 फीट 8 इंच के सब बिलार एक तरफ। कोई अच्छा काम करने निकलो तो रास्ता काटे ही देते हो।
वैसे बात क्या है राजा, आज अचानक दिलीप कुमार से गोविंदा कैसे बन गए? कहीं जा रहे हो क्या? हम भी चलेंगे।
अरे नहीं चलना है, हमें जाना है।
वाह दोस्त, लौंडिया के चक्कर में दोस्तों को भूल रहे हो।
साले मारेंगे ऐसे ना कान के नीचे टिप्पा खाकर गिरोगे। उतरो नीचे चलो।
नहीं उतरेंगे।
अरे उतरो बे।
माँ कसम नहीं उतरेंगे।
अरे
माँ का कसम खाए हैं, अगर हमारी माँ को कुछ हो गया तो हमारे बाबूजी को कौन सा मुंह दिखाओगे?
डायलॉग मत मारो साले, मनूस कहीं के। चलो, और तुम लोग भी लदाओगे क्या? हाँ?
तो जाएंगे नहीं।
काम करो अपना।
भाग यहाँ से, निकट के पैके।
यार एक एक पान खाया जाए फिर चला जाए। दूठो पान तो लगवाओ।
यार हम तो माँ कसम खा लिए हैं, स्कूटर से कैसे उतरेंगे?
एक हुर्रा मारेंगे ना सही हो जाओगे नौटंकी साले। लब से जाओ बन से आओ जाओ।
यार वो अपना जर्दा वाला रहेगा कि सादा रहेगा?
अरे आज स्पेशल दिन है, किमाम वाला लगवाओ और ये हमको देते जाओ।
हैं? ले लो, लगाओ भाई एक नवरत्न की मामी पान, समझे? इलायची मार के तुलसी 00।
क्या बात है रंगीला भैया, आजकल भोकाल टाइट है।
हमारा लॉटरी लगा है, चुपचाप पान लगाओ, ज्यादा दरोगा ना बनो। हाँ लो भाई। अबे साले, पान हम लगवा रहे थे, चूना ये लगा गया। तुम हो मनहूस बानर।
Hello madam.
Oh my God Kashi, looking too cool.
Thank you madam.
Please मुझे मैडम मत कहा करो। अब मैं तुम्हारी दोस्त हूँ ना, मुझे देवीना कह सकते हो।
ओके मैडम, मतलब ओके देवीना।
That's better. तो कहाँ से शुरू करें?
बनारस में हर नए काम की शुरुआत हम यहाँ गंगा घाट से ही करते हैं। ये
ओह शिट! मेरी साड़ी खराब हो गई और तुम हंस रहे हो। अब मैं क्या करूं?
अरे तो इसमें चिंता की क्या बात है, सबकी गंदगी गंगा मैया धो देती है, तो ये तो बस कबूतर का बीट है। सामने गंगा है, धो लीजिए। सीढ़ी संभाल के मैडम, सॉरी देवी ना।
एक चुटकी रोजाना तुम हंसी दे जाना, मुट्ठी भर कुछ सांसें पास में रख जाना। बिन शर्त जो बांधे हमको वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना। जिस दिन तुम कुछ ख्वाब ना भेजो, नींद मेरी चिढ़ जाती है। जब भी तुम सांसें भेजते हो, उम्र मेरी बढ़ जाती है। तुम तक जो पहुंचा दे मुझको वो रास्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना।
मैं तेरे बिन ठहरा हुआ पानी, तुम जो मिलो तो हलचल हो। मेरे पाँव तले हाँ जन्नत होगी, हाथ तेरा जो सर पे हो, तुमसे जो जुदा ना करे।
वक्त कितनी जल्दी गुजर जाता है ना काशी। कल तक तो हम अनजान थे और आज काशी में सिर्फ काशी अपना है। क्या हुआ, चुप क्यों हो?
नहीं कुछ नहीं, बस।
आज रात मेरे साथ डिनर करोगे?
फिर कभी
नहीं आज चलो,
रहने दीजिए ना, वो घर पे माँ बाबा सब इंतजार कर रहे होंगे।
फिर कभी मैं डिनर के लिए बुलाऊंगी ही नहीं। मुझे पता था कि तुम ज़रूर आओगे। आओ। जब रुकने का इतना ही मन था तो लंतरानी काहे बतिया रहे थे?
ई का?
<laughs> तुम्हारी तरह बोलना सीख रही हूँ।
हाँ?
<laughs>
<laughs> ये तो बढ़िया है।
वाइन पियोगे?
संतरा है?
वो सब तो नहीं है।
पिए नहीं है कभी, ज्यादा नशा तो नहीं होगा ना?
कम आएगा, धीरे धीरे आएगा।
हाँ
आज पीकर तो देखो।
हाँ।
चीयर्स।
एक ठो बात बोले,
हाँ बोलो।
लड़कियां दारू पीते कुछ ठीक नहीं लगती।
अब क्या करूं, मेरी तन्हाई का साथी यही तो है।
परिवार में कौन कौन है?
कोई नहीं, डैड और भाई बचपन में ही गुजर गए। एक माँ थी जो कुछ महीनों पहले चल बसी। अकेली रह गई मैं।
अब तुम अकेली नहीं रही, हमें ना दोस्त तुम्हारे।
जीने के लिए एक दोस्त की नहीं, एक हमसफ़र की ज़रूरत होती है। मेरे हमसफ़र बनोगी तो बोलो।
हम हाँ,
मजाक कर रही थी पागल।
ओह हाँ, हम तो डर ही गए थे।
अच्छा एक बात बताओ, तुम कभी स्कूल नहीं गए?
नहीं, बाबूजी के पास इतने पैसे नहीं थे कि दो बच्चों को एक साथ पढ़ाए, एक ही पढ़ सकता था। गंगा को भेज दिया स्कूल। वैसे भी हमें पुरखों का धंधा आगे बढ़ाना था, तो
बहुत प्यार करते हो गंगा से।
जान बसती है गंगा में हमारी।
अरे बातों बातों में कहीं खाना जल ना जाए, मैं बस अभी आई। आह काशी, मेरा हाथ जल गया।
क्या हुआ? एक मिनट
पता नहीं मेरा ध्यान कहाँ था, मैंने गर्म ओवन के अंदर हाथ डाल दिया।
देखिए।
पर मैं तो।
वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना। छू के तुमको उंगलियां मेरी कितनी खुश हो जाती है, तेरी हथेली से मिलके ही देखो सुकून ये पाती है। जिनसे नज़दीकियाँ बढ़े वो फासला तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना।
Kaashi,
अरे तुम्हारे बारे में ही सोच रहे थे। वैसे आज सवेरे सवेरे इधर कैसे?
इधर से गुजर रही थी तो सोचा मिलती चलूं।
देख लिया, लड़की से कैसा मीठा मीठा बतिया रहा है, और जब हमसे बोलता है तो आग उगलता है, गिरगिट कहीं का।
मेहमान के सामने कोई ऐसा बोलता है का?
हाँ?
तनिको सहूर नहीं है।
इनकी बातों पे ध्यान मत दीजिएगा, बुढ़ापे में सटिया गए।
हो, कोई बात नहीं। एक्चुअली मैं गंगा के लिए गिफ्ट लेकर आई हूँ।
ओ अच्छा, गंगा, ए गंगा, अरे दौड़ो मत, गिरोगी बाल्टी से टकरा के।
आई भैया।
वैसे देवीना, इसकी क्या जरूरत है?
अरे मेरे लिए गिफ्ट आया तो आप जलिए मत।
एक मिनट जरा।
हाँ।
हेलो
भैया, ये तो बहुत अच्छा है, आज तो हम इसको ही कॉलेज पहन के जाएंगे।
Kaashi, मेरी एक ज़रूरी मीटिंग है, मैं निकलती हूँ।
ठीक है, पहनोगी?
हाँ।
ठीक से व्यवहार करना हमसे, नहीं तो देंगे नहीं, जला देंगे वहां पे।
क्या खींचते हो बबीना भाई, क्या तान है, एकदम दिल गदगदा जाता है।
आए गजब,
सीना में जान होना चाहिए बेटा ऐसा तान के लिए।
ये बात तो है भाई।
ले पप्पू।
जय महाकाल के राजा, दम लगानी है तो आजा, वरना वहीं बैठे बैठे पाजा। बोल
बम बम
दम मारे ई टोला फटे ऊ टोला।
खींच लुल्ला खींच, कतनों भी दम ला के खींचेगा ना, लेकिन बबीना ऐसा आग नहीं लगा पाएगा।
एकदम सही बोला।
आओ देख, आओ देख।
साला दिन भर लाश फूकत है और कमावत है 500 रुपया।
हाँ।
अरे इससे ज्यादा हम 10 पुड़िया बेच के कमा लेते हैं, और गलती से कटवा बेच दिए तो और भी ज्यादा।
कुल मिला के झंड बा जिंदगी सरो के।
पगला साला।
वो देखा राम प्यारिया को ऐसे नहला रहा है जैसे ओकर मेहरारू हो।
अरे अगर जिंदगी में यही राम प्यारी नहीं, एक और प्यारी भी है।
क्या रे?
अरे वो पत्रकार मैडम्मा दिन रात घूमते रहता है उसके साथ। ऐसे चाहे जो भी कह ले बबीना भाई, तुमको मात देने में एक्सपर्ट है साला।
इके जब हम मात देब ना, इके ना जीते बनी ना मरते। बिन पानी मछली जैसन छटपटाएगा ससुरा।
गंगा मैया तो है पियरी चढ़ई सैया से कर मिलन।
रंगीला, रंगीला, तुमने Kaashi को कहीं देखा?
Kaashi को तो हम रोज देखते हैं,
अभी देखा है क्या?
अभी तो नहीं देखे हैं, कहीं घाट वाट पे होगा। अरे क्या हुआ, कुछ अर्जेंट है क्या?
वाह चुम्बन चाचा, का चाय बनाए हो।
Kaashi, कब से ढूंढ रही हूँ तुम्हें और तुम यहाँ बैठे हो।
क्या हुआ? और तुम इतनी घबराई हुई काहे हो?
अभी तुम्हारे घर से आ रही हूँ। गंगा अभी तक कॉलेज से घर नहीं लौटी है।
का इतना लेट तो कभी नहीं करती। खैर चलो।
क्या हुआ बेटा Kaashi, कहाँ जा रहे हो?
कुछ नहीं चाचा, आते हैं अभी।
उसका मोबाइल भी स्विच ऑफ आ रहा था।
लेकिन उसके पास तो मोबाइल फोन था ही नहीं।
हाँ, लेकिन माँ बाबा ने तुमसे ये बात छुपाई थी।
देख के बाबूजी, आई नहीं है गंगा?
नहीं बेटा, समझ में नहीं आ रहा है कहाँ रह गई।
ए माँ, कुछ कह के नहीं गई थी का?
नहीं बेटा, हमसे तो कुछ नहीं कह के गई है।
और उसके पास मोबाइल फोन है, हमें बताया नहीं आप लोगों ने। हमसे आप लोग झूठ भी बोलते हैं। अगर कुछ ऐसा वैसा हो गया ना तो आप लोग जिम्मेदार होंगे इसके।
चलो ना, उसके कॉलेज में पता करते हैं।
चलिए, कमाल है आप लोग, आते हैं अभी।
बम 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 शिव शंकर बम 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 भोले बम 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 शिव शंकर बम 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 भोले।
अरे अरे रुकिए रुकिए, कहाँ ननाते चले जा रहे हैं?
गंगा को ढूंढ रहे हैं हम।
भाई साहब, ये काशी है, यहाँ हर तरफ गंगा है।
अरे
अरे वो गंगा नहीं, हमारी बहन गंगा इसी कॉलेज में पढ़ती है, वो सुबह से घर नहीं लौटी तो।
भाई साहब, कॉलेज 4 बजे बंद हो चुका है और अभी रात का 10 बज रहा है।
देखिए, हो सकता है गंगा गलती से अंदर ही लॉक हो गई हो।
मैडम, कहाँ से गलती से लॉक हो जाएंगी? चलिए चलिए आप लोग, चलिए चलिए भाई।
भाई साहब देखिए।
एक बार चेक करते हैं भैया प्लीज।
हाँ? वाह, आप लोग शरीफ दिखते हैं इसलिए इसको रख ले रहे हैं, लेकिन किसी से कहिएगा नहीं, नहीं तो हमारा नौकरी चला जाएगा। आइए हनहनाते हुए,
हाँ चलो चलिए।
आइए आइए। अरे ये लाइट कैसे जला हुआ है? इसको तो हम ही ऑफ किए थे। आइए तो देखते हैं।
देखो, सब लड़कियां ऐसे ही करती है। अगर तुम्हें अच्छा लगता है तो तुम्हारे करना।
गंगा
अरे वॉचमैन तुम?
राम राम प्रोफेसर साहब, छी।
मैंने कुछ नहीं किया, मैं कुछ नहीं जानता। जो कुछ भी किया सब इस लड़की ने किया। गंगा!
चलिए महाराज निकलिए।
क्या बात है,
साहब, हमारी बहन कॉलेज गई थी, घर नहीं लौटी, रात बहुत हो गई, पता नहीं कहाँ रह गई।
आजकल की लड़कियों की यही प्रॉब्लम है। गई को अपने किसी दोस्त से मजे करने,
साहब ऐसा बोलेंगे तो ठीक नहीं होगा।
क्या बात है श्याम सुंदर, क्या हुआ?
ठीक नहीं होगा। साहब देखिए जरा इनका क्या बोल रहे हैं।
हटो जरा हटो, हम देखते क्या ठीक नहीं होगा। बैठ, अरे बैठ। नाम क्या है तुम्हारा?
काशी, काशी चौधरी।
पूरा नाम? मारेंगे सर पे, हगोगे जाके घर पे। बहुत ज्यादा चर्बी आ गई क्या तुमको? बकलोल।
देखिए इंस्पेक्टर, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और आप किसी से इस तरह बात नहीं कर सकते, और ये आपकी ड्यूटी है कि आप सिटीजन्स की हेल्प करें।
ये लो एक और काबिल, इनसे मिलिए। अरे मैडम, अगर आप जर्नलिस्ट हैं तो इतनी रात को इस डोम के साथ कौन सा अखबार छाप रही हैं?
That's none of your business inspector.
Madam अंग्रेजी, ये लीजिए पेपर और ये लीजिए पेन, लिख दीजिए अपनी कंप्लेन। सुनिए सुनिए सुनिए, मगर हिंदी में।
जी कहिए,
मैडम, हमारी बहन कल कॉलेज आई थी, घर नहीं लौटी।
किस डिपार्टमेंट में है?
वो तो ठीक से पता नहीं।
क्या नाम है उनका?
Ganga Chaudhary.
Okay, 1 minute. Kindly check the records. Ganga Chaudhary नाम की लड़की किस डिपार्टमेंट में है? ओके। पता नहीं आजकल की लड़कियों को क्या हो गया है। They are really spoiled. Are you sure? Okay. देखिए, अभी हमने आपके सामने रिकॉर्ड्स चेक करवाए, लेकिन गंगा चौधरी नाम की लड़की कोई भी हमारे कॉलेज में नहीं पढ़ती है।
How's that possible madam? वो तो इसी कॉलेज में पढ़ती हैं।
जी।
आप लोगों को ज़रूर कोई कंफ्यूजन हुआ है। गंगा चौधरी तो दूर, गंगा नाम की कोई भी लड़की हमारे कॉलेज में एनरोल्ड नहीं है।
मैडम, वो डेली घर से निकलकर कॉलेज ही आती थी। ये
वो घर से निकलकर कॉलेज आती थी या कहाँ जाती है, ये सोचना आप लोगों का काम है।
क्या बोल रही है आप? बकवास कर रही है। ये कॉलेज में जरूर कोई गोरख धंधा चालू है, देख लेंगे हम आपको। ऐसा कैसे हो सकता है? गंगा इसी कॉलेज में पढ़ती है। अरे कई बार तो हम खुद उसे यहां छोड़ के गए।
कुछ तो गड़बड़ है, मैं इसका पता लगाती हूँ। एक बात बताओ, वो कॉलेज के अलावा कहीं और भी जाती थी? कुछ समझ नहीं आ रहा काशी, कोई तो है जो हमसे ये खेल खेल रहा है।
कौन हो सकता है?
क्या तुम्हारी किसी से पुरानी दुश्मनी है?
ए बब्बू, माचिस ला जरा।
अरे जल्दी से महाराज ओकरा फेंका जल्दी।
ए,
हाँ फेंका।
हमारी बहन कहाँ है? हंस का रहे हो बे?
का बोले हम समझे नहीं। तुम्हारी बहन? ए <laughs>
गंगा कहाँ है?
बेटा झक्की तो तुम पहले से ही थे, अब लगता है बकलोली का डिप्लोमा भी ले लियो।
ज्यादा भागवत मत बाचो, सीधे सीधे बताओ।
पता तो है हमें बेटा, लेकिन बताएंगे नहीं। जो भी उखाड़ना है ना उखाड़ लो।
काशी, काशी नहीं, काशी रुक जाओ। काशी, काशी,
भाग रहे,
काशी, काशी, काशी रुक जाओ। काशी प्लीज रुक जाओ, वो मर जाएगा। मैं अपने तरीके से पता लगा लूंगी।
महादेव की कसम, छोड़ेंगे नहीं उसको हम।
वो तो ठीक है, लेकिन कल अगर मैडम आके तुमको नहीं बचाती ना तो पगला तुमको जिंदे जला देता।
अरे कोई आदमी से लड़ सकता है, पागल से नहीं।
ये बात भी ठीक है कहते हो यार, साला वो कब सनक जाता है पगला, समझ में नहीं आता है।
वो देखो कौन आ रहा है बे? कहाँ?
वो वहाँ। अरे मैडम इधर कहाँ आ रही है?
पता ना। रे तुम्हारी फटती कहाँ है इतनी?
फटती नहीं है बे, कोई लड़की जब हमसे दूर जाती है तो नहीं फटती, पर अपने आप पे पास आती है तो फट जाती है।
बबीना, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
क्या हमसे?
हाँ तुमसे।
क्या हुआ मैडम, काशी से मन भर गया जो आज बबीना की गली आई है?
बकवास मत करो। क्या तुमसे 2 मिनट बात हो सकती है?
हाँ चलिए।
क्या बात हो गया?
ये पाला चेंज।
तुम साला हम लोग को दोस्त समझते ही नहीं हो। उतब मैडमुआ बताइए हम लोगों को सारा मैटर। यार देखो, हम जानते हैं मुश्किल का टाइम चल रहा है, पर ऐसा दिमाग खराब करने से कुछ नहीं होगा। यार देखो, जो बाबा लिख के भेजे हैं ना वही होगा। और कैसे हो गए हो तुम, शकल देखो अपना।
Kaashi, तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है।
एक मिनट आते हैं।
यार ये बहुत ज्यादा परेशान है, बहुत ज्यादा।
मैंने बबीना से बात की, वो उसे गंगा के बारे में कुछ नहीं पता।
अरे वो झूठा है साला बचपन से ही।
लेकिन इस बार वो झूठ नहीं बोल रहा, सच बोलने की कीमत ली है उसने।
साला कौन सच बोल रहा है कौन झूठ, हमें समझ भी नहीं आ रहा है।
Kaashi, मैं गंगा के कॉलेज गई थी। उसकी एक दोस्त है श्रुति, वो गंगा के बारे में कुछ जानती है। कल सुबह ही हमें उसे मिलने जाना है। हम यहाँ पहुँच गए हैं। कौन सा कमरा है? 6।
ये
हाँ 6।
आइए। हमने आप दोनों को कॉलेज में देखा था, बस तब से ही आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं हम।
आप मेरी बहन गंगा के दोस्त है ना?
जी, गंगा हमारे साथ ही क्लास में है।
देखा, हम कहते थे ना गंगा उसी कॉलेज में पढ़ती है।
कहाँ गई है गंगा?
वो तो हमें नहीं मालूम, बस इतना जानते हैं कि वो कुछ दिनों से बहुत अपसेट है।
अपसेट क्यों?
हमारी क्लास में एक लड़का है, अभिमन्यु।
आजा तुझ पे मैं रख दूं चांद को, इस तरह पालूं तेरे आसमान को। बादलों सा मैं बन के हर जगह तुझसे ही मिलके, बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, पहले से थोड़ा ज्यादा तुझको ही चाहूं मैं। हाय।
तुम हंसो तो जान मुझको क्यों खुशी मिलती है, तुम जो रूठो यारा मेरी आंखें भी रोती है।
धूप सा कभी बन के आ मिलो मेरी सुबह से।
बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं।
समझ रही हो, 3600 लड़कियां घुमाता है। क्यों तुम उसके चक्कर में पड़ रही हो? प्यार व्यार कुछ नहीं करता वो तुमसे।
देखो श्रुति, ये मनगढ़ंत कहानियां बनाना बंद करो। हाँ, इसलिए तुम लिटरेचर में इतना मार्क्स लाती हो। हम जानते हैं अभिमन्यु हमसे बहुत प्यार करता है।
बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, पहले से थोड़ा ज्यादा तुझको ही चाहूं मैं।
कौन है वो लड़की?
जी गंगा।
समाज में नाक कटवाओगे हमरा? हाँ? अगले साल इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं हम। कितनी बार समझा रहे हैं, एक डोम लड़की के साथ उठना बैठना ठीक नहीं है। अपोजिशन इसका बड़ा इशू बना देगी, समझ में नहीं आ रहा है?
पर पापा वो बहुत अच्छी लड़की है।
इस उम्र में हर लड़की अच्छी लगती है। हम तुमको एंजॉय करने के लिए मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन अपने बराबर वाले के साथ उठो बैठो, एंजॉय करो। दोबारा गंगा से मिले तो अच्छा नहीं होगा, ना तुम्हारे लिए और ना उस गंगा के लिए।
पर पापा एक बार।
चुप।
बलवंत अंकल के मना करने के बावजूद भी गंगा और अभिमन्यु मिलते रहे।
हाँ? अरे क्या कर रहे हो, अभी हार्ट फेल हो जाता।
अरे चिंता काहे करती हो, अपने जीते जी मरने थोड़ी ना देंगे तुमको। अच्छा चलो फटाफट हमारे साथ कहीं घूम के आते हैं।
अरे नहीं, अभी क्लास है हमारा।
तो फिर चलो शर्मा सर के पास से नोट्स प्रिंट आउट लेकर आते हैं। अबे हट। अरे
अरे ओ, क्लास कौन जाएगा? अगर लेट हुआ तो तू चली जाना।
कभी डैफोडिल रेस्टोरेंट में, तो कभी किसी दोस्त के कमरे में, और कभी कभी तो अंकल के ही फार्म हाउस में। लेकिन एक दिन।
क्या हुआ एक दिन?
बोलो श्रुति।
गंगा, चाय क्यों नहीं पी रही हो? क्या हो गया, इतनी सीरियस क्यों हो आज?
श्रुति, वो बहुत बड़ा गड़बड़ हो गया है यार।
गड़बड़? क्या हो गया गंगा?
वो हम प्रेग्नेंट हो गए हैं।
What? Are you sure?
हाँ, हमने कई बार चेक किया, रिजल्ट हर बार एक ही आया।
संभालो अपने आप को काशी।
इतना कुछ हो रहा था, हम ना जाने कौन सी नींद में सो रहे थे। जान से मार देंगे उस लौंडे को।
फिर क्या हुआ?
हमें कुछ नहीं मालूम, हम उसके बाद से गंगा से नहीं मिले हैं। देवीना जी, बहुत देर हो रही है, अब हमें जाना होगा।
Okay thanks. अगर कोई ज़रूरत होगी तो I will get in touch with you.
Mahadev की कसम, अगर गंगा को कुछ हो गया ना तो।
काशी।
ए, क्या बात है बे, गेटवा तोड़ देगा का?
यहाँ काम करते हो?
ना ना, घर के दामाद जो है शौक से वर्दी पहन के रखे हैं।
घर पे कोई नहीं है क्या?
है ना, सब कोई है, सब लुक्का छिपी का खेल खेल रहे हैं, इसलिए ताला लगा के रखे हैं। अब
सीधे सीधे जवाब काहे नहीं देते हो बे? हाँ?
घर पे कोई नहीं है, सब बाहर गए हैं।
कहाँ?
बड़े आदमी के बड़े चोचले हैं मैडम, हम गरीब आदमी को क्या पता।
कब गए?
एक हफ्ता हो गया।
नहीं काशी, काशी नहीं, रुक जाओ। उनके पास पिस्तौल है काशी। काशी।
तुम ठीक तो?
हाँ, और तुम?
हाँ हम ठीक है। भाग गए साले, पता नहीं कौन थे।
जरूर वो बलवंत के आदमी होंगे।
एक बार हाथ तो आने दो, टुकड़ा टुकड़ा कर देंगे सालों का।
कुछ पता चला बेटा?
पता नहीं कहाँ चली गई हमारी बच्ची।
रो मत, गंगा सगरों से ओझल हो जाएगी, लेकिन काशी से नहीं। हम खोज लाएंगे उसे।
रास्ते हर कदम चलते ही रहे, राहों में दर्द सौ मिलते ही रहे। रास्ते हर कदम चलते ही रहे, राहों में दर्द सौ मिलते ही रहे। धुंधली धुंधली राहें हैं, धुंधली हर मंजिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, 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 तुझे ढूंढ रहा दिल।
शुक्रिया।
कल रात तुम्हारे जाने के बाद मेरी श्रुति से बात हुई थी। उसने तुम्हें गुस्से में देखकर कई बातें छुपा ली थी।
कैसी बात?
काशी, दरअसल अभिमन्यु के पिता बलवंत कभी इस रिश्ते को नहीं स्वीकारते, इसलिए उन दोनों ने कोर्ट मैरिज करने का फैसला किया था।
शादी का फैसला?
मैं ऑफिस के किसी काम से लखनऊ जा रही हूँ, देर रात तक ही लौटूंगी। तुम कोर्ट जाओ और पता करो। अगर ऐसा हुआ तो शायद हमें गंगा तक पहुंचने में आसानी होगी।
ठीक है।
सर काम हो जाएगा ना सर?
सर, कुछ जानकारी चाहिए था शादी के बारे में।
आप लोग जाइए, कल आइएगा।
Thank you sir.
Okay.
Thank you.
Sir, शादी के बारे में कुछ जानकारी चाहिए था।
तुम्हारी उम्र तो ज्यादा लगती है, लड़की की उम्र कितनी है?
जी 20 साल, हमारी बहन है गंगा। पता करना था कहीं उसने शादी तो नहीं कर ली है।
चलो जाओ जाओ, चलो निकलो निकलो, चलो।
सर सर सुनिए सुनिए ना सर, सर गायब है हमारी बहन कुछ दिनों से, बहुत ज़रूरी है सर।
अरे गायब है तो हम क्या करें, हमने गायब किया है। कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन हमने देते हैं। चलो निकलो जाओ।
देखिए हमारी बहन गायब है, उसके लिए जान दे भी सकते तो किसी की जान ले भी सकते। सीधे सीधे बताते हो कि बघेड़ा खड़ा करें हम यहाँ।
अरे नहीं बताते, निकलो। नाम क्या बताए?
गंगा चौधरी।
हाँ ये रहा, गंगा चौधरी। 5 दिन पहले वो लोग शादी की अर्जी देने आए थे, लेकिन शादी भी नहीं हुई है।
कहाँ भैया? अरे भैया दोबारा आ गए, कहाँ जा रहे हो?
मालिक से मिलने जा रहे हैं।
देखो भैया कुछ ऐसा गड़बड़ मत कर देना, नहीं तो मैं नौकरी चल जाएगी। देखो भैया सब संभल के।
कौन है ये?
साहब ये पागल है, कहता है आपसे मिलना है।
साहब, आपका बेटा हमारी बहन साथे पढ़ते हैं, दोनों एक दूसरे को प्यार भी करते हैं।
क्या नाम है तुम्हारा?
सब काशी।
देख भाई काशी, मेरे बेटे की रगों में गंगा का पानी नहीं, मेरा खून दौड़ता है, मेरा। वो <laughs> एक डोम की बहन से प्यार नहीं कर सकता।
डोम इंसान नहीं होते का? जब तक हम 5 लकड़ी नहीं देंगे ना, तब तक आप जैसे को ना स्वर्ग नसीब होगा ना नरक।
बड़ी जुबान चलती है तुम्हारी, है?
देखिए साहब, हम आपसे यहाँ बहस करने नहीं आए। हमारी बहन कुछ दिनों से घर नहीं लौटी, उसने अभिमन्यु के साथ जाकर कोर्ट में शादी की अर्जी भी दी है। अभिमन्यु को जरूर पता होगा कि गंगा कहाँ है।
हमारा बेटा छुट्टी मनाने मसूरी गया हुआ है, एक हफ्ते में लौटेगा, उससे पूछ के बताएंगे कि माजरा क्या है।
एक एक पल तिल तिल के मर रहे साहब, एक हफ्ता इंतजार नहीं होगा, जवाब तो अभी देना होगा।
4 लाख डोम तुम्हारी सारी चालें समझ में आती हैं। तेरी बहन गई होगी अपने यार दोस्तों के साथ मजे करने और उसका ठीकरा हमारे बेटे के सर फोड़ रहा है।
ए बलवंत, बहुत मटाधीश बन रहे हो, गुर्दा छील के रख देंगे तुम्हारा।
ए चल यहाँ से चल,
ए चल हट, घाटे जा रहे, दो चिता तैयार रखते हैं। अगर गंगा का बाल भी बांका हुआ ना तो दोनों बाप बेटे का अंतिम संस्कार अपने हाथों से करेंगे।
ए चल।
ए चल।
सब सामान वहां पे चला गया ठीक से, तो सब सामान चला गया वहां पे, वहां पे सब जगह पे पहुंच गया तो हाँ? अच्छा सुनो, हम बोल रहे हैं।
हेलो।
हाँ हम बोल रहे हैं।
हाँ काशी, कुछ पता चला?
शादी की अर्जी दी थी कोर्ट में अभिमन्यु के साथ।
हमें अभिमन्यु का पता करना होगा जल्द से जल्द।
गए थे उसके घर, एकदम बेहुदा है उसका बाप। बदतमीजी पे उतर आए वो।
और अभिमन्यु?
बोल रहे थे मसूरी गए छुट्टी मनाने।
काशी, गंगा उसी के साथ होगी, हमें मसूरी चलना चाहिए।
हाँ ठीक है।
इतना भी ढील मत छोड़ कि मैं पूरी की पूरी बिगड़ जाऊं। तू आग सेकता रह जाए, मैं किसी और के साथ उड़ जाऊं। सही है ना? बोलना। रात नशीली बात नशीली, आज तेरे साथ दो चार कश ले ली। रात नशीली बात नशीली, आज तेरे साथ दो चार कश ले ली।
उड़ी उड़ी फिरती है बेबी क्लब में, फ्लोर पे गिरती है आके मेरे लब में।
मैं हूँ पतंग तू है मांझा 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 मांझा।
Oh yeah, she's tripping out.
दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा,
दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा। दम दम मार बेबी नशे का मजा ले, दुनिया की फिक्र तू धुएं में उड़ा दे।
I know गलत है नशा, लेकिन चढ़ने दे थोड़ा, मैं बिगड़ी थोड़ा और बिगड़ने दे।
बाहों में ले लेके अकड़ मेरी झाड़ दी, खुद तो बिगड़ी थी मेरी भी आदत बिगाड़ दी। तू है पतंग मैं हूँ मांझा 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 मांझा। Oh yeah, she's tripping out.
दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा, दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा।
दम दम मार बेबी नशे का मजा ले, दुनिया की फिक्र तू धुएं में उड़ा दे।
Hi.
Hi, how can I help you?
Actually, we are looking for our friend Abhimanyu, Abhimanyu Pandey. क्या बता सकते हैं वो उस होटल में रुके हुए हैं?
सॉरी मैम, मैं अपने कस्टमर्स की इंफॉर्मेशन ऐसे लीक नहीं कर सकता।
देखिए, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और अभिमन्यु हमारा दोस्त है। कल उसका बर्थडे है और हम सरप्राइज देने आए हैं।
ओह, सरप्राइज।
या।
मैम अगर ऐसी बात है तो let me check the records. Abhimanyu Pandey?
Yes.
Ma'am वो यही ठहरे हैं, रूम नंबर 605, और उनके साथ एक मैडम भी है।
Thank you.
जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले।
कौन आया?
जी।
गंगा का है?
कौन गंगा?
अरे कौन हो भाई? What is this nonsense?
कहाँ है गंगा?
अरे हम किसी गंगा बंगा को नहीं जानते।
बता गंगा कहाँ है?
अरे हम नहीं जानते किसी गंगा को।
अरे क्या हो रहा है ये सब?
धोखा दे रहा है मेरी बहन को। कैसा धोखा?
काशी, काशी रुको। काशी, काशी,
बोल हमारी बहन कहाँ है? अरे हम नहीं जानते भाई।
जिंदगी और मौत के खेल से हमको डर नहीं लगता। फैसला तुमको करना है, जिंदगी चुनो या मौत।
अरे हम सच कह रहे हैं, हम किसी गंगा को नहीं जानते।
काशी नहीं,
दो नहीं जानते।
काशी प्लीज मुझे छोड़ दीजिए। नहीं काशी।
काशी, मसूरी पुलिस हमारे पीछे ही आ रही होगी।
जानते हैं, पर हमको किसी का डर नहीं। हम जो किए सही किए। बस बनारस पहुंचकर माँ बाबा को सब बता दे, बाकी जो महादेव की मर्जी होगी स्वीकार लेंगे।
हेलो जी, जी इंस्पेक्टर कहिए। जी जी ठीक है।
कौन था?
वो वाराणसी पुलिस का फ़ोन था। लगता है उन्हें गंगा के बारे में कुछ पता चला है, मिलने बुलाया है।
जय जय भागीरथी नंदनी मुनि जय चकोर चंदनी नर नाग विभूत बंदिनी जय गंगे।
इसका चेहरा तो पहचानने में ही।
काशी, ये तो वही ड्रेस है जो मैंने गंगा को गिफ्ट की थी।
पहनोगी?
हाँ।
ठीक से व्यवहार करना हमसे, नहीं तो देंगे नहीं, जला देंगे वहां पे।
कभी कहीं थम जाए सांसों का सिलसिला, कभी नहीं टूटेगा यादों का काफिला। जिंदगी छोड़ दी तूने किस राह में, क्या से क्या हो गए हम तेरी चाह में। जीना है मुश्किल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल। दो किनारों से हम थे, मिलके भी ना मिले, दरमियाँ थे दिलों के मीलों के फासले। टूट कर रह गए हम चार दीवारों में, दफन है जिंदगी जैसे मज़ारों में। कुछ नहीं हासिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल।
काहे मारा अभिमन्यु पांडे को? अबे काहे मारा अभिमन्यु को?
हमारी बहन के साथ प्यार का नाटक किया, धोखा दिया उसे, और शायद उसकी जान भी ले ली।
कौन सबूत है तुम्हारे पास?
अबे मौसम विभाग में काम करता है का बे? हैं? जो अंदाजी टक्कर में किसी को कुछ भी कर देगा?
अपनी बहन के लिए हम कुछ भी कर देंगे।
बहन के लिए कुछ भी कर देगा। जस करनी तस भोग विधाता। लो, जिस बहन के लिए उस बेचारे को मारा, अब वो बहन भी मर गई। कहानी खत्म। भगवान भी टिट फॉर टैट करना जानते हैं। अब जिंदगी भर सड़ेगा जेल में ससुरे। हैं दीवान जी, इसका बयान लिख लीजिएगा, और ज्यादा चू चपड़ करे ना तो मार के तशरीफ लाल कर दीजिएगा। दीजिए।
जिसके लिए इतना कुछ किया, अब वही नहीं रही। और अभी पुलिस कोर्ट कचहरी का चक्कर।
काहे का चक्कर, रहने दो हमें यहाँ। गंगा तो चली गई, बूढ़ा बूढ़ी अपनी जिंदगी जी चुके हैं। तुम किसी और से ब्याह कर लेना। अब हमारी जिंदगी का कोई मतलब नहीं रहा।
मतलब है काशी, लगता है हमसे कोई भूल हुई है।
भूल? कैसी भूल?
एक बात सोचो काशी, जब अभिमन्यु कई दिनों से मसूरी में था तो गंगा की लाश यहाँ बनारस में कैसे मिली?
लेकिन मतलब क्या है?
मतलब साफ है काशी, गंगा का कातिल कोई और है और वो इसी शहर में मौजूद है।
पर कौन?
मैंने अपने बनारस ब्यूरो के क्राइम रिपोर्टर को सब कुछ पता करने को कहा है।
जो भी हो मैडम जी, हम उसको छोड़ेंगे नहीं। आप बस पता लगाइए।
ध्यान रखो काशी, अगर तुम जेल गए तो हम गंगा को इंसाफ नहीं दिला पाएंगे। इसलिए किसी भी हाल में अपना जुर्म कबूल मत करना।
लेकिन हम तो बोल चुके हैं कि हम ही मारे।
मना कर देना। पुलिस के आगे दिया गया बयान कोर्ट नहीं मानती।
मैडम बहुत टाइम हो गया, चलिए निकलिए।
<laughs> बलवंत पांडे जी, हम अपने कमिटमेंट से कभी पीछे नहीं हटते। आप अपने कमिटमेंट पर जमे रहिए, पैसा टाइम टू टाइम मिलते रहेगा, बाकी तमाशा देखिए।
काशी को फांसी होनी चाहिए, मुंह मांगी कीमत मिलेगी।
अरे हो जाएगी फांसी, पहले बनारस कोर्ट में केस तो शिफ्ट होने दीजिए। <laughs>
बैठिए। चलिए कार्यवाही शुरू कीजिए। प्रोसीड।
Your honour, सामने खड़ा ये मुलजिम एक खतरनाक और बहसी हत्यारा है।
है भटियारा?
हाँ, हत्यारा, हत्यारा।
<laughs> मिश्रा जी, आप तो इस शहर के नामी वकील साहब हैं।
Thank you sir.
Thank you को छोड़िए, जो कह रहे हैं वो सुनिए। कम से कम अदालत में तो पान ना खाइए। हम भी पान खाते हैं और किसी दिन ऐसा ना हो कि हम भी पान खा के जजमेंट सुनाएं और नतीजा कुछ का कुछ हो जाए।
माफ कीजिएगा your honour, माफ कीजिएगा।
हाँ,
चिंता मत कीजिए पांडे जी, माफ कीजिएगा हुजूर, हम हैं आदत से मजबूर।
सुधर जाइए, शुरू कीजिए।
Your honour, मुलजिम एक खतरनाक और वहशी हत्यारा है। इसने बिना किसी वजह के दिन दहाड़े मेरे मौक्किल के बेटे की हत्या कर दी और इस हत्या में इनका साथ दिया इस मोहतरमा ने, मिस देवीना खन्ना।
हुजूर, यह आरोप सरासर गलत और बेबुनियादी है। दरअसल यह मामला हत्या का है ही नहीं। अभिमन्यु की मौत केवल एक हादसे में हुई है।
<laughs>
काशी केवल गंगा की पूछताछ करने वहां गया था, लेकिन चोर की दाढ़ी में तिनका। अभिमन्यु का सच सबके सामने ना आ जाए, इसलिए वो उस डर से छत से कूद गया।
जज साहब, सच क्या है अभी सबके सामने आ जाएगा। Your honour, अगर आपकी आज्ञा हो तो मैं मुलजिम से कुछ प्रश्न पूछना चाहता हूं।
इजाजत है।
काशी जी, एक तो बात बताइए, आपकी बहन गंगा किसी के साथ भाग गई थी का?
ए वकील,
गुस्सा काहे हो रहे हैं? हमरा कहने का मतलब है कि आपकी बहन गंगा किसी के साथ बाहर चली गई थी।
उसी को तो ढूंढने गए थे हम।
हाँ, और वो नहीं मिली और आपने अभिमन्यु का कत्ल कर दिया।
ऑब्जेक्शन सर, ये अपनी मनगढ़ंत बातें मेरे मुवक्किल पर थोप रहे हैं।
Objection overruled. Sinha साहब, उन्हें अपनी बात तो खत्म करने दीजिए।
शुक्रिया जज साहब। काशी, एक तो बात और बताओ, आप अभिमन्यु के घर गए थे?
जी गए थे।
आपने उनके पिता को धमकी दी थी?
पूरा पश्चिम का देख रहे हो, उत्तर दो। Your honour, अब मैं अभिमन्यु के पिताजी श्री बलवंत पांडे जी को कटघरे में बुलाना चाहता हूं।
इजाजत है,
बलवंत पांडे जी, क्या काशी आपके घर आया था?
आया था।
उसने क्या कहा था आपसे?
इसने हमें धमकी दी थी कि अगर गंगा नहीं मिली तो ये हमें और हमारे अभिमन्यु को जान से मार देगा।
सुन लिया your honour, अगर गंगा नहीं मिली तो ये इन्हें और अभिमन्यु को जान से मार देगा। और इससे गंगा नहीं मिली और इसने अभिमन्यु का कत्ल कर दिया, उसे मार डाला, उसका खून कर दिया, उसकी हत्या कर दी।
सर, बलवंत जी से मैं कुछ प्रश्न पूछना चाहता हूं।
इजाजत है।
Thank you. जानता है बलवंत, ये तुम्हारे बेटे को नहीं छोड़ता, लेकिन उससे पहले ही तुम्हारा बेटा मर गया। गंगा के साथ जो घिनौना कर्म किया है ना तुम्हारे बेटे ने, उसके लिए तो उसे सजाए मौत ही मिलनी चाहिए थी।
औकात में रहकर बात कर वकील।
मेरी औकात निकाल रहे हो? अगर सच का पता नहीं चला ना तो तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे पूरे खानदान को खत्म कर देंगे हम।
हरामखोर, मैं तुझे जान से मार दूंगा, जान से मार दूंगा,
Mister Balwant, mister Balwant, mister Balwant, mister Sinha,
जान से मार दूंगा।
this is contempt of court.
क्या कहा? एक बार फिर से कहिए ना, क्या कहा? सॉरी जज साहब, मैंने जिस भाषा का प्रयोग किया कोर्ट के सामने, इसके लिए क्षमा चाहता हूं। लेकिन मैं यही प्रूव करना चाहता था कि मेरे कुछ कटु शब्दों से बलवंत पांडे जैसा लब्ध प्रतिष्ठित व्यक्ति भी अपना आपा खो बैठता है और मुझे जान से मार डालने की धमकी दे देता है। तो जज साहब, अपनी बहन के खो जाने पर आक्रोशित होकर अनपढ़ काशी यदि कोई धमकी देता है तो मुझे नहीं लगता कि हमें उसे सीरियसली लेना चाहिए। That's all.
जज साहब, मैं कुछ गवाह पेश करने की इजाजत चाहता हूं।
इजाजत है।
काशी ने खुद कबूला था जनाब कि अभिमन्यु का कत्ल उसी ने किया है।
Objection sir. Police का डंडा सच को झूठ और झूठ को सच साबित कर सकता है, लेकिन कानून की कलम सच की स्याही से चलती है।
जिस सच की स्याही से कानून की कलम चलती है जज साहब, वही कानून की कलम kashi को फांसी के फंदे तक पहुंचाएगी। जज साहब, मैं कुछ और गवाह पेश करने की आज्ञा चाहता हूं।
सर 26 अक्टूबर को ये हमारे होटल आए थे और इनके साथ ये मैडम भी थी।
कितने देर रुके थे?
सर यही कुछ एक घंटा, और उसी बीच अभिमन्यु सर का मर्डर हुआ।
Point to be noted sir.
साहब, मैंने अपनी आंखों से देखा, ये अभिमन्यु सर के पीछे भाग रहा था और उसे मार रहा था। ये मैडम उसे लगातार रोकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन साहब ये रुका नहीं है। तब भी ये 605 नंबर रूम वाले सर को छत से फेंक दिया।
सर, मेरी ही आंखों के सामने पहले तो इसने कमरे में अभिमन्यु को बहुत मारा, फिर ये बार बार चिल्ला रहा था, गंगा कहाँ है, मेरी बहन कहाँ है। पर सर, अभिमन्यु सच में गंगा को नहीं जानता था, वो इनकार करता रहा। फिर ये उसे भगाते हुए छत पर ले गया और अभिमन्यु को छत से फेंक दिया। मैंने और देवीना ने इसे रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन ये नहीं रुका।
मनिंदर बाबू, एक तो बात बताइए, ये kashi जब ऊपर गया तब आप कहां थे?
रिसेप्शन पे।
रिसेप्शन पे। kashi और अभिमन्यु के बीच जब झगड़ा हो रहा था तब आप कहां थे?
सर रिसेप्शन पे।
रिसेप्शन पे। और इनके कहने के अनुसार kashi ने जब छत से अभिमन्यु को फेंका तब आप कहां थे?
सर रिसेप्शन पे।
रिसेप्शन पे। आप अपने आप को क्या महाभारत का संजय मानते हैं कि दिव्य दृष्टि से रिसेप्शन पे बैठे बैठे आपको सब कुछ दिखाई देता है? आप ये बताइए कि आपने kashi को छत से अभिमन्यु को फेंकते हुए देखा था?
साहब, इसके तो सिर पे खून सवार था।
अच्छा।
इसके पागलपंती देख के मैं डर गया, डर के सर भाग गया, कहीं ये हमको ही ना मार दे।
और ये मैडम?
ये मैडम इसके पीछे भागते हुए रोकने की कोशिश कर रही थी।
आपने kashi को पहली बार कब देखा?
जब ये पहली बार मेरे और अभिमन्यु के कमरे में आया।
अच्छा, उस वक्त आप क्या कर रही थी?
मैं नहा रही थी।
अच्छा, और अभिमन्यु क्या कर रहा था?
वो भी नहा रहा था।
वो भी नहा रहा था। आपके होटल के कमरे में क्या दो दो बाथरूम थे?
जी नहीं, एक।
एक ही बाथरूम में आप दोनों एक साथ नहा रहे थे? अच्छा है, पानी बचाओ योजना।
Your honour, ये हमारे काबिल दोस्त कैसा प्रश्न पूछ रहे हैं? यहाँ कोई सरकार की योजना की सिफारिश का मुकदमा चल रहा है?
मिश्रा जी, मिश्रा जी,
ऐसा प्रश्न करके कोर्ट को शर्मिंदा कर रहे हैं और पूरी महिला समाज का अपमान कर रहे हैं।
अरे आप छोड़िए, जज बनने की कोशिश ना कीजिए, हम है ना यहां पर। Mister Sinha please continue.
Thank you sir. तो जाहिर है कि आपने kashi को बाथरूम से तो नहीं देखा होगा, है ना? जब आप बाथरूम से बाहर आई होंगी तब आपने kashi को देखा होगा, करेक्ट?
जी।
अच्छा, ये बात बताइए कि जब आप बाथरूम से बाहर आई तब आपने क्या पहना?
जी, टावल।
टावल।
तो क्या आप सिर्फ टावल पहन के छत पे गई थी?
जी नहीं,
तो छत पर जब गई तब आपने क्या पहना था?
कुर्ता,
सिर्फ कुर्ता? नीचे क्या पहना था?
ये कैसा सवाल पूछ रहे हैं your honour हमारे काबिल दोस्त?
अरे भाई सिन्हा साहब, ये कैसा सवाल है, हैं?
सर, इसका इस केस के साथ संबंध है। Please sir, please give me 2 minutes sir, please.
चलिए पूछिए, क्या पहना था?
कुर्ते के नीचे आपने क्या पहना था?
चूड़ीदार पायजामा पहना था।
चूड़ीदार पायजामा। यानी आप बाथरूम से बाहर आई टावल में, टावल उतारा, उसके बाद कुर्ता पहना, फिर पायजामा पहना। इतनी देर तक जज साहब, इतनी देर तक काशी आपका छत पर इंतजार करता रहा कि आप वहां आए और अभिमन्यु को धकेलते हुए उसे देखें और फिर नागेंद्र जी की गवाह बनकर यहां आए और गवाही दें ताकि काशी को मुजरिम साबित कर सकें। हैं?
Silence, silence in the court, order, order.
Sir, मेरे मित्र बेसर पैर के गवाह लाकर कोर्ट का वक्त जाया कर रहे हैं और इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि काशी पर लगाए गए सारे के सारे इल्जाम बेबुनियाद और झूठे हैं।
Mishra ji, आप कुछ कहना चाहेंगे?
अब मैं होटल हाईलैंड का सीसीटीवी फुटेज दिखाना चाहता हूं आपको।
चलिए देखते हैं।
Your honour, इस सीसीटीवी फुटेज से तो साबित हो गया कि काशी अभिमन्यु को दौड़ाता हुआ, मारता हुआ छत पर ले गया और उसे छत से फेंक कर उसकी हत्या कर दी।
सर, यह सच है कि इस फुटेज में काशी और देवीना दिख रहे हैं, यह सच है, लेकिन यह मामला हत्या का है। यह मामला काशी और देवीना के मुंह दिखाई की रस्म की फुटेज का नहीं है।
Silence please.
और सर, इस फुटेज में कहीं पर भी यह दिखाई नहीं दे रहा है कि काशी ने छत से अभिमन्यु को धकेल के फेंक दिया है।
देखिए, कोर्ट को खुल के बताइए क्या कहना चाहते हैं आप।
सर, उस समय छत पर देवीना, प्रिया और kashi ये तीनों मौजूद थे। तो मेरे ये मित्र दावे के साथ ये कैसे कह सकते हैं कि अभिमन्यु की हत्या kashi ने की है? और दूसरी बात जज साहब, इस सीसीटीवी फुटेज में यह जरूर दिखा कि kashi अभिमन्यु का पीछा कर रहा है, लेकिन इस फुटेज में यह कहीं पर नहीं दिखा कि kashi छत से अभिमन्यु को धकेल रहा है, उसका मर्डर कर रहा है। केवल शक की बिना पर सब लोग kashi को कातिल घोषित कर रहे हैं। सर, ये बात सच है कि अभिमन्यु की मौत हुई है, लेकिन बाकी सब झूठ है।
कोर्ट की आगे की कार्रवाई 2 दिन बाद की जाएगी। अब के लिए <clears throat> the court is adjourned.
आप पांच चबाते रही मिश्रा जी, और उधर वो सिन्हा केस जीत जाएगा। केस लेने से पहले तो बड़े तुर्रम खां बन रहे थे, लेकिन आज तुम्हारे सारे गवाह पंक्चर निकले। ऐसे कैसे जीतेंगे केस?
इत्मीनान रखिए बलवंत पांडे जी, अभी तो खेल शुरू हुआ है। आप काहे घबरा रहे हैं? अरे कोर्ट क्राफ्ट नाम की कोनो चीज होती है।
खून का बदला खून। मुझे kashi को फंदे पर लटकते देख रहे हैं।
बलवंत पांडे जी, पैसा में बहुत ताकत होता है।
जितना पैसा लौटाना चाहो लौटाओ, जितना पैसा बहाना है बहाओ, खरीद लो सबको, पैसे की ताकत दिखाओ।
शुरू कीजिए।
Your honour, पिछले 2 दिनों से मैं kashi के बारे में जानने की कोशिश कर रहा हूं और जो फैक्ट्स हमने सुम्बुल किए हैं उसे सुनकर यह अदालत दंग रह जाएगी। जज साहब, दरअसल kashi के टोले मोहल्ले के लोग, इसके अड़ोसी पड़ोसी, सबसे पता चला कि जिस गंगा के कारण ये दर दर भटक रहा है, जिस गंगा की वजह से इसने अभिमन्यु का खून किया, दरअसल वो गंगा है ही नहीं।
ऑर्डर ऑर्डर, शांति शांति। क्या बोल रहे हैं मिश्रा जी?
Your honour, दरअसल काशी के साथ कोई लड़की रहती ही नहीं थी। काशी की गंगा नाम की कोई बहन थी ही नहीं।
ऑब्जेक्शन my Lord, मेरे होशियार वकील दोस्त इस केस को किसी और दिशा में भटकाने की कोशिश कर रहे हैं।
जज साहब, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं इस बात को साबित करने के लिए अपने गवाह पेश करना चाहता हूं।
सर पागल है ससुरा। अरे हवा में बतियाता रहता है। एक बार हमको दड़ा दड़ा मारने लगा कि हमने इसकी बहन को क्यों छेड़ा। अरे भैया, जब इसकी कोई बहन है ही नहीं तो छेड़ेंगे क्या हवा को?
कुल मिला के समझ लीजिए हुजूर, ये जो कसिया है ना, पगला गया है। दिन भर बड़बड़ाता रहता है, ऐसा लगता है जिसे किसी से बात कर रहा है, लेकिन इसके ना आजू बाजू कोई होता नहीं है।
अरे वकील साहब, ये पगला गया है, हमको तो लगता है ये भूत ऊत के चक्कर में पड़ गया है। देखिए, इसके चक्कर में ये बाबा गुरु घंटाल का ताबीज पहन के हम घूमते हैं।
गंगा चौधरी ने कभी हमारे कॉलेज में एडमिशन लिया ही नहीं, पर अभिमन्यु हमारे कॉलेज का होनहार स्टूडेंट जरूर था।
सर, ये सारे गवाह बिक चुके हैं, ये सारी मनगढ़ंत कहानियां हैं। मैं भी कुछ गवाह पेश करना चाहता हूं।
हाँ, इजाजत है।
जज साहब, बकवास कर रहे हैं सबके सब। अरे हम खुद ही गंगा से राखी बनवाए हैं हर साल, और ये वकील साहब पट्टी पढ़ाए हैं सबको। अरे ये सब तो 5 रुपए गांजा पे झूठ बोल देते हैं सब।
जज साहब, हम सबकी लाडली थी गंगा, ये सबका सब झूठा है। और ये दोनों चुट्टा सब, मुन्ना और बबीनवा, एक नंबर का झूठा है साहब।
साहब, कई बार हम खुद गंगा को कॉलेज छोड़कर आए थे और इस साला सब पैसा खातिर अपना औकात दिखा रहा है। छे।
सर, गंगा हमारे साथ ही क्लास में पढ़ती थी। उसका अफेयर था अभिमन्यु के साथ और वो प्रेग्नेंट भी हो गई थी। इसी बात से वो बेहद परेशान थी। बस जिस दिन उसने हमें ये बात बताई, उसके बाद से हमसे वो नहीं मिली है।
सर, मैं मिली हूँ गंगा से, इसलिए इस बात को कोई नहीं कह सकता कि गंगा एग्जिस्ट ही नहीं करती। और सोचने वाली बात यह है कि अगर वो एग्जिस्ट ही नहीं करती तो गंगा की जो बॉडी पुलिस को मिली थी वो किसकी थी?
Silence silence.
इसलिए सर, आपसे रिक्वेस्ट है कि अभिमन्यु के मर्डर केस को किसी और दिशा में भटकने ना दिया जाए।
Your honour, अदालत कहीं नहीं भटक रही, बल्कि एक सनकी क्रिमिनल की सच्चाई अदालत के सामने आ रही है।
पर मिश्रा जी, जब गंगा एग्जिस्ट ही नहीं करती तो बॉडी किसकी थी? बिल्कुल सही तो कह रही है मैडम।
जज साहब, इसी बात को जानने के लिए हम इंस्पेक्टर घनश्याम को कटघरे में बुलाना चाहेंगे।
इंस्पेक्टर घनश्याम, आपको कैसे पता चला कि ये डेड बॉडी गंगा की है?
काशी और देवीना ने इसको पहचाना था।
कैसे?
दरअसल उसका चेहरा बुरी तरह से जला हुआ था, पर उसके ऊपर जो कपड़े थे उसी से इन दोनों ने पहचाना।
जज साहब, इस बात पर गौर कीजिए, आप जा सकते हैं।
जी।
Your honour, अब मैं देवीना जी से कुछ प्रश्न पूछना चाहूंगा, अगर आप इजाजत दें तो।
इजाजत है।
देवीना जी, आपने गंगा के डेड बॉडी को कैसे पहचाना?
जो ड्रेस गंगा ने पहना था वो मैंने उसे गिफ्ट किया था।
ओ, जो ड्रेस गंगा ने पहना था उसे आपने गिफ्ट किया था? जज साहब, मेरे पास भी एक गिफ्ट है। एक मिनट, मेरे पास भी एक गिफ्ट है। ये क्या ये वही ड्रेस है जो आपने गंगा को गिफ्ट किया था?
जी।
Your honour, इस तरह के ड्रेस we mart में 550 रुपए में मिलते हैं और सिर्फ बनारस में ही इसके 200 पीस बिक चुके हैं। देवीना जी, आप दावे के साथ कैसे कह सकती हैं कि डेड बॉडी ने जो कपड़े पहने थे वो आपके गिफ्ट किए हुए कपड़े थे? <laughs> तुक्का जनाब, तुक्का, देवीना जी का तुक्का। लेकिन कानून तुक्कों से नहीं चलता जनाब, कानून सबूतों से चलता है।
लेकिन मुझे यकीन है कि वो लाश गंगा की ही थी। कपड़े तो एक जैसे कई बन सकते हैं, लेकिन इंसान की शरीर की बनावट तो एक नहीं हो सकती।
<laughs>
समय गंगा से कई बार मिल चुकी हूँ और उसे पहचानने में मैं कभी धोखा नहीं खा सकती।
जज साहब, अब मैं चाहूंगा कि गंगा खुद इस कोर्ट में आए और खुद दूध का दूध और पानी का पानी करे।
क्या क्या है? Silence, silence in the court. क्या हो गया? क्या क्या बोल रहे हैं आप मिश्रा जी?
मैं ठीक बोल रहा हूं जज साहब। मेरे 3 गिनने पर गंगा उस दरवाजे से इस अदालत में दाखिल होगी। 1, 2, 3।
<laughs> आपका जादू फेल हो गया मिश्रा जी, कहाँ गई गंगा है?
Your honour, मैं यही तो चाहता था कि मेरा जादू फेल हो जाए।
है?
आपने देखा नहीं कि आप, काशी, देवीना और ये अदालत में मौजूद सारे लोग उस दरवाजे की तरफ देख रहे थे कि गंगा अभी आएगी।
अरे तो आपने कहा था उधर से आएगी।
मैंने कहा था, लेकिन गंगा आई नहीं।
हाँ, हाँ,
क्योंकि यहां हम सबको यकीन नहीं है कि वो जो डेड बॉडी थी वो गंगा की थी। तभी हम सब उस दरवाजे की तरफ देख रहे थे कि गंगा वहां से आ जाए, यहां तक कि काशी और देवीना भी। Your honour, समझने की बात यह है कि जब गंगा है ही नहीं, गंगा का कोई अस्तित्व ही नहीं है, तो गंगा की बॉडी कहां से आएगी? बहुत हो गया, अब इस पागलपन से मुक्ति दिलवाइए और फटाफट सजा सुनाइए काशी को और केस को खत्म कीजिए।
आप हमें ना सिखाइए। अब तक की कार्रवाई से कोर्ट किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी, इसलिए अगली तारीख पे काशी के माता पिता को कोर्ट में पेश किया जाए ताकि सच्चाई की तह तक पहुंचा जा सके। तब तक के लिए the court is adjourned.
Kashi, वो तुम्हारे दिमाग से खेल रहे हैं, तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलाना चाहते हैं।
वो चाहे जो करे, लेकिन हमें बस गंगा के कातिल का पता करके बताइए, और तभी हथकड़ी, जेल की चार दीवारी और ये कोर्ट हमें रोक नहीं पाएंगे।
जल्द ही सब कुछ पता चल जाएगा, लेकिन काशी, तुम्हें अपने जज्बात पर काबू रखना होगा।
सिन्हा साहब, पिछली सुनवाई में कोर्ट ने आदेश दिया था कि काशी के माता पिता को कोर्ट में बुलाया जाए। आए वो?
सर, वो आते ही होंगे। कितना late?
Order order, silence please. ये क्या हो रहा है हमारी कोर्ट में, कोई हमें बताएगा?
हाँ जज साहब, हम काशी के घर से आ रहे हैं। घर पे न चाचा है न चाची, वो मिल ही नहीं रहे हैं, पता नहीं कहाँ गए।
सर, I fear sir, ये काशी के माँ बाप को गायब करवाने की साजिश रची गई है और मुझे पूरा विश्वास है कि साजिश के रचयिता बलवंत पांडे हैं और इसलिए मेरी कोर्ट से दरख्वास्त है कि बलवंत पांडे को अरेस्ट किया जाए।
<laughs>
Mishra ji,
I am extremely sorry sir, घर पे काशी के माँ बाप नहीं है, पता नहीं कहीं चले गए हैं। Your honour, ये बात थोड़ी आपत्तिजनक है।
साहब, अगर हमारे माँ बाप को कुछ हुआ ना तो महादेव की कसम ऐसा तांडव मचाएंगे, पूरे काशी को मसान बना देंगे।
काशी काशी काशी, हम है ना सही और गलत का फैसला करने के लिए।
Your honour, अब मैं इस केस के सबसे अहम गवाह को पेश करने की इजाजत चाहता हूं।
हाँ, इजाजत है।
चुम्बन चाचा,
आइए। आपका नाम?
हमारा नाम चुमन है साहब। हम और काशी के पिता बहुत गहरे दोस्त हुआ करते थे।
हुआ करते थे? इसका क्या मतलब हुआ चुमन जी?
थे का मतलब है साहब कि काशी के पिता को गुजरे एक जमाना हो गया।
अरे काहे झूठ बोलते हो चाचा?
काशी काशी, शांति रखो। Silence, silence in the court. हाँ बोलिए।
वो दरअसल शहर में प्लेग फैला था जिसमें काशी के पूरे परिवार की मौत हो गई थी।
बहुत देर कर दी, इनमें से कोई भी नहीं बचा।
गंगा, गंगा, ये गंगा पकड़ना हमको, अरे पकड़ना हमको।
काशी के परिवार के मरने के बाद भी काशी को वो लोग दिखते थे। इस बारे में हमने कभी काशी को कुछ नहीं बताया साहब।
झूठ बोलते हैं जज साहब, साले तुम भी बिक गए।
सर, सारे गवाह हॉस्टाइल किए गए हैं।
इसका फैसला कोर्ट करेगी मिस्टर सिन्हा, आप बैठ जाइए। गवाहों के मद्देनजर कोर्ट ये आदेश देती है कि अगली सुनवाई से पहले काशी की दिमागी हालत की जांच कराई जाए। And for now the court is adjourned.
आप आए हमें पागल साबित करने।
नहीं, मैं तो ये साबित करने आया हूं कि तुम बिल्कुल ठीक हो,
किसी की बातों पे भरोसा नहीं होता साहब।
लेकिन तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा करना होगा, क्योंकि तुम जानते हो इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है तुम्हारे बचने का।
हम पागल नहीं हैं साहब, गरीब हैं। और ये लोग हर गवाह को खरीद के हमें पागल साबित करना चाहते हैं।
जानता हूं, और इसीलिए मैं तुम्हारी मदद करने के लिए आया हूं। बस मेरे कुछ सवालों का जवाब दे दो, सारा सच सामने आ जाएगा।
आप भी उन्हीं के आदमी निकलेंगे।
मैं बिकाऊ नहीं हूं Kashi, it's my job. तो शुरू करें?
जी सर।
हाँ तो बताइए डॉक्टर साहब, क्या कहती है आपकी रिपोर्ट?
जज साहब, मैंने kashi से अकेले में बात की उसे कॉन्फिडेंस में लेकर, लेकिन जो नतीजे मेरे सामने आए वो बेहद चौंकाने वाले हैं। अगर आपकी परमिशन हो तो मैं इससे कुछ सवाल पूछना चाहूंगा।
हाँ, इजाजत है।
Thank you sir. अच्छा kashi, मुझे एक बात बताओ, घर में तुम्हारे लिए खाना कौन बनाता है?
हम खुद ही बनाते अपना खाना।
क्यों?
बुढ़िया के हाथ का खाना हमें जमता नहीं है, मिर्चाई झोंक देती है।
तो तुम्हारी बहन है, खाना वो भी बना सकती है।
कॉलेज और ट्यूशन से उसे फुर्सत ही नहीं मिलती, तो
तुम्हारे बाबा क्या करते हैं?
दिन भर हमको गरियाते रहते हैं।
क्यों? क्या तुम्हारे बाबा अब शमशान घाट में काम नहीं करते?
बुढ़ापे में बाबा से काम करवाएंगे का? गरीब है, नालायक नहीं।
अच्छा मुझे एक बात बताओ, तुम्हारी बहन से तुम्हारा रिश्ता कैसा है?
जान थी वो हमारी, लेकिन हम उसे
संभालो अपने आप को। मुझे एक बात बताओ, तुम्हारी बहन तुम्हें राखी तो बांधती होगी?
पहले बांधती थी, बाद में हम खुद ही बंधवाना छोड़ दिए।
क्यों?
एक साल उससे राखी पे बड़ा झगड़ा हो गया। माँ कसम खाई कि राखी नहीं बंधवाएंगे, और फिर हम कसम नहीं तोड़ पाए।
अच्छा, तुम जब घर आते हो तुम्हारे लिए दरवाजा कौन खोलता है?
खुला ही रहता है दरवाजा। डोम के घर से कौन खा ले जाएगा मालिक?
जब भी घर आते हो कभी भी, तो तुम्हें पानी कौन लाकर देता है? तुम्हारी बहन गंगा या फिर तुम्हारी मां?
घर की महिलाओं के हाथ से पानी नहीं पीते हम।
यह पॉइंट नोट किया जाए your honour. Kashi की जिंदगी में ये जो भी लोग हैं, जैसे इसके माता पिता, इसकी बहन गंगा, दरअसल ये लोग हैं ही नहीं।
अरे चुप रहो भाई, उनकी सुनने तो दो। है ही नहीं मतलब?
सर, मैंने kashi से अब तक जितने भी सवाल किए उससे इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि kashi जिन लोगों को भी देखता है वो लोग इसकी जिंदगी में कोई एक्टिव काम करते ही नहीं। जैसे कि खाना ये खुद बनाता है, पानी ये खुद पीता है। जब भी ये घर आता है दरवाजा इसके लिए कोई नहीं खोलता। लेकिन जो भी पैसिव काम होते हैं उसमें ये सारे किरदार इन्वॉल्व होते हैं, जैसे झगड़ा करना, बहस करना। kashi ने अपने इर्द गिर्द एक काल्पनिक दुनिया बना रखी है, काल्पनिक किरदार।
जिसके साथ ये बड़ा हुआ और अब शायद बूढ़ा भी हो जाएगा। दरअसल जज साहब, ये काशी के हेलुसिनेशन है।
साले तुम भी बिक गए ना बलवंत के हाथों, हम तुमको छोड़ेंगे नहीं।
Kashi, Kashi please silent.
Objection my lord, ये गलत गवाही दे रहे हैं। मुझे तो लगता है ये मनोचिकित्सक नहीं है, खुद एक मानसिक रोगी है।
Objection overruled. बैठ जाइए आप बैठ जाइए। मिस्टर बलवंत आप भी बैठ जाइए। हाँ बोलिए, प्लीज कंटिन्यू।
Your honour, ये सीरियस केस ऑफ स्किज़ोफ्रेनिया है, जिसे पैरानॉइड साइकोसिस कहते हैं। इस डिजीज के एक्सट्रीम में इंसान इतना वायलेंट हो जाता है कि अगर उसकी काल्पनिक दुनिया में कोई भी हस्तक्षेप हो तो वो किसी को कुछ भी कर सकता है, और शायद इसीलिए इसने अभिमन्यु की भी जान ली।
Your honour, अदालत को और कितने गवाह चाहिए? हो तो गया, अब फैसला सुना दीजिए your honour. ये एक साइको किलर है और इसकी सजा फांसी। That's all.
Objection, objection my lord, अभी तक यह सिद्ध नहीं हुआ है कि काशी ने ही अभिमन्यु का मर्डर किया है।
Objection overruled.
कितने पैसे दिए बलवंत ने? हाँ,
मैं बिकाऊ नहीं हूं, it's my job.
Kashi, तुम्हें अपने बचाव में कुछ कहना है?
हाँ, हम नहीं मारा अभिमन्यु को, छत से फेंक दिया साले को, क्योंकि उसने हमारी बहन के साथ गलत किया था। लेकिन हमसे चूक हो गई जज साहब। हमको लगा कि हमारी बहन का गुनहगार अभिमन्यु है, लेकिन हमारी बहन को तो बलवंत ने मारा है।
काशी भैया, गंगा आई थी उस दिन बलवंत साहब से मिलने, उन्होंने ही बुलाया था। हम तो बाहर ही खड़े थे। अंदर से जोर जोर से चीखने चिल्लाने की आवाजें आने लगी। फिर हमने देखा कि बलवंत साहब ने उसे बालकोनी से धक्का दे दिया, फिर लाश ठिकाने लगा दिया। हमें तो लगा कि उसकी इज्जत भी लूट ली थी। बड़ा कमीना आदमी है बलवंत। काशी भैया, ये बात किसी को बताइएगा नहीं कि हमने आपको ये बात बताई है, नहीं तो बलवंत हमको जिंदा नहीं छोड़ेगा।
साला पहले मेरे बेटे को मारा, अब मुझ पर इल्जाम लगा रहा है।
इल्जाम नहीं, सच बता रहे। और जब तक तुमको मारेंगे नहीं ना, तब तक हम चैन की नींद नहीं सो पाएंगे, समझे?
ऑर्डर ऑर्डर।
तू हमको मारेगा साला पागल, तेरी इतनी जुर्रत। अच्छा हुआ कि तेरी बहन नहीं है, अगर होती तो उसे ऐसी मौत देता कि दुनिया देखती तमाशा।
ए बलवंत!
अरे अरे पुलिस रोको इसे। अरे रोको इसको, रोको। Order order order. अरे बंदूक है इसके पास। काशी ऑर्डर। काशी कानून को अपने हाथों में मत लो प्लीज।
मर जाएगा।
बम बम भोले। भोले काशी।
अरे क्या हुआ?
अरे आता हूँ, आता हूँ।
अरे नाश्ता तो करते जाओ।
सर किधर जा रहे हैं?
अरे भैया काहे परेशान हुआ, परमिशन हो हमरे पास।
ठीक है, हो गया काम। चलिए।
काशी, ए काशी, क्या बात है गुरु, तेरे नाम पिक्चर के राधे लग रहे हो, डिट्टो।
अच्छे भले आदमी को पगला बना दिया। वो क्या बोला था अंग्रेजी में? Psycho killer.
अबे तुमको तो खुश होना चाहिए, बड़का बड़का फिल्म के हीरो लोगों को ये उपाधि नहीं मिलता है।
माँ बाबा का कोई खबर?
माँ बाबा मंदिर मंदिर घूम रहे थे तुम्हारे लिए, वापस आ गए हैं।
एक ठो बात पूछे?
ना कहेंगे तो क्या नहीं पूछोगे?
एक बात बताओ।
हाँ?
माँ गंगा बाबा से सच्ची मिले हो ना तुम?
सच्ची मिले हैं यार, कैसी बात कर रहे हो?
ना जाने जरा डाउट सा हो रहा है।
ए काशी, पगलवन के चक्कर में सही तो नहीं ना पगला गए हो?
बताओ माँ कैसी दिखती है?
माँ, ये क्या सवाल पूछ रहे हो यार?
बताओ ना, कैसी दिखती है माँ?
माँ बूढ़ी है, वो आगे के बाल पक गए हैं और गोरी गोरी है।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है गए, लेकिन उसके आगे के दो दांत नहीं, वो तो देखे हो ना?
हाँ। अरे भाई, उम्र के साथ दांत साथ छोड़ देते हैं।
देखे हो कि नहीं?
बिल्कुल देखे हैं यार।
माँ के दांत है रंगीला।
अरे भाई, तुम अपनी जिस बहन गंगा को इतने दिन से ढूंढ रहे हो वो तो ये रही, लो ये देखो। और इसके चक्कर में तुमने मेरा क्या हाल कर दिया यार।
अरे जरूर है आपको कोई गलतफहमी हो रही है, ये गंगा नहीं, ये देवीना है।
अरे नहीं भाई, मुझे कोई गलतफहमी नहीं हुई है, ये तुम्हारी बहन गंगा ही है। यही तो मेरे पास आई थी अपने और अभिमन्यु के शादी की अर्जी देने, और उसने अपना नाम गंगा बताया था।
इतना खुश मैं कभी नहीं था। <laughs> सच में जिंदगी में पहली बार हारने पर जश्न मना रहा हूं मैं।
तो सर अगर हार के भी जीतने का एहसास हो तो फिर पार्टी तो बनती है ना। <laughs> दीदी क्या सोच रही हो?
देवीना आप
आओ ना, let's celebrate our victory.
ये लो। Cheers to our victory.
ये Cheers.
जीत कर भी हारा हुआ महसूस हो रहा है।
पर क्यों दीदी?
Kashi, I don't know, I am feeling bad for him.
<laughs> देखो देवीना, हमेशा युद्ध में मरने के लिए प्यादे को ही भेजा जाता है।
Kashi प्यादा नहीं था।
तो
दीदी, are you in love with him?
Devina, ये इमोशनल होकर प्यार व्यार में मत पड़ो। मां मुश्किल से तुम इस केस से बची हो। तुम्हारी जरा से भी लापरवाही हम सबको लेकर डूबेगी।
इतनी नजदीकी मुझे किसी और से नहीं हुई है। कब काशी से अटैचमेंट हो गया मुझे पता ही नहीं चला।
दीदी पर आप क्या करोगी? काशी तो जिंदगी भर के लिए जेल में बंद है ना।
मैं निकलवाऊंगी उसे। उसका ट्रीटमेंट वर्ल्ड के बेस्ट डॉक्टर से करवाऊंगी।
दीदी बहुत देर हो चुकी है, अब आप कुछ नहीं कर सकती। कभी सोचा है काशी को सच्चाई पता चलेगी तो क्या होगा?
मैं खुद उसे बताऊंगी, वो मुझे माफ कर देगा।
काशी, तुमसे कोई मिलने आया है।
कैसे हो Kashi?
हम कैसे? वैसी पगलेट। <laughs> तुम जानती थी ना,
I am sorry Kashi, मैंने तुम्हें बचाने की हर कोशिश की।
प्यार करते थे तुमसे, ये सिला दिया। अच्छा खासा जी रहे थे हम, जिंदगी तबाह कर दी हमारी। क्या है, क्या है?
मैं बनारस एक मकसद से आई थी और मुझे तुम दिखे,
इंटरव्यू हमारे बारे में क्या है?
क्योंकि तुम ही वो इंसान हो जो मुझे बनारस से रूबरू करा सकते हो।
ये हमारे बाबूजी है। नहीं, आज काम ढेर आ गया था।
मैं उसी दिन समझ गई थी कि तुम्हें क्या प्रॉब्लम है। मैंने डिसाइड किया कि तुम मेरे मिशन के लिए सही आदमी हो और एक मनोचिकित्सक की तरह मैंने तुम्हारे दिमाग पर काबू किया। मैंने देखा कि तुम गंगा से बेहद प्यार करते हो, बहुत प्यार करते हो गंगा से।
जान बसती है गंगा में हमारी।
मैंने तुम्हारे दिमाग का इस्तेमाल किया और तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे कीमती चीज़ तुमसे छीन ली। श्रुति, जिसे मैंने गंगा की सहेली कह के तुमसे मिलवाया था, वो दरअसल मेरी बहन है।
पर दीदी, मुझे क्या करना होगा?
तुम्हें बस गंगा की दोस्त बनकर एक कहानी सुनानी होगी जो मैं तुम्हें बोलूँगी। और उसने तुम्हें गंगा और अभिमन्यु की एक नकली प्रेम कहानी सुनाई जिसे तुम मान गए। मैं जानबूझकर लखनऊ गई और तुम्हें कोर्ट भेजा।
जी मैडम।
जी, एक शादी की अर्जी देनी थी।
हाँ, लड़के का नाम क्या है?
अभिमन्यु पांडे,
और आपका?
गंगा चौधरी।
गंगा चौधरी।
तुम्हारे यकीन को और पक्का करने के लिए बलवंत के घर के बाहर हम दोनों के ऊपर गोलियां चलवाई और मैं रंगीला से भी मिलने गई थी। देखो रंगीला, काशी की तबीयत दिनों दिन बिगड़ती जा रही है। उसे ऐसा लगने लगा है कि गंगा गायब हो गई है।
हाँ?
हमें उसे संभालना होगा, नहीं तो इस बीमारी में अक्सर ऐसा होता है कि इंसान जानलेवा हो जाता है। इसलिए शायद काशी ने बबीना और उसके दोस्तों को बहुत मारा।
अरे बाप रे, तो ऐसे में हम लोगों को क्या करना होगा मैडम जी?
जैसा मैं कह रही हूँ, तुम और तुम्हारे दोस्त वैसा ही करो, नहीं तो काशी बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाएगा। मैं हर पल डॉक्टर से सलाह कर रही हूँ।
मैडम जी आप जैसा कहिएगा हम लोग करेंगे।
और वो जो गंगा की लाश मिली थी वो
वो दरअसल
ये का है?
मुझे एक लावारिस लाश चाहिए, लड़की की।
लावारिस लाश कहे?
तुम्हें उस लाश को वही कपड़े पहनाने हैं जो मैं तुम्हें दूंगी, और उसे किसी गुमनाम जगह पर छोड़ देना है।
मैडम काम बड़ा है, पैसा भी ज्यादा लगेगा।
ये 10,000 है, बाकी के काम होने के बाद। और हाँ, मैं कपड़े भिजवा दूंगी। मैं जो कपड़े गंगा के लिए लाई थी वो मैंने बबीना को दे दिए। चुम्बन चाचा, बबीना और उसके दोस्त सब सच कह रहे थे काशी।
एक भोले भाले इंसान को कातिल बना दिया तुमने, आखिर क्यों?
बदला, मुझे बलवंत से बदला लेना था।
कैसा बदला?
बलवंत मेरे पिता का बिजनेस पार्टनर था। मैं कुछ 8 साल की रही होंगी। सारी प्रॉपर्टी हड़पने के लिए उसने मेरे पिता और मेरे भाई को भी मार दिया।
छोड़ दीजिए हमें, छोड़ दीजिए हमें, छोड़ दीजिए।
मैं, श्रुति और माँ वहां से भाग निकले। 15 साल बाद मैंने अपने भाई और पापा की मौत का बदला लिया।
मतलब वो जो गार्ड बोला था वो भी झूठ था।
हाँ काशी, जैसा मैंने कहा वॉचमैन ने तुम्हें वही बताया। इत्तेफाक देखो, बलवंत और अभिमन्यु की मौत वैसे ही हुई जैसे मेरे भाई और पापा की हुई थी। कोर्ट में जब बलवंत से तुम्हारी बहस हो रही थी तब मैंने।
अच्छा किया तुमने। <laughs>
काशी
हमने साला तुमसे मोहब्बत किया और तुमने हमारे भरोसा का ही खून कर दिया। मोहब्बत से दुनिया का भरोसा उठ जाएगा मैडम।
नहीं, काशी, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। मैं तुमसे तब भी मोहब्बत करती थी और अब भी करती हूँ।
एक और झूठ नहीं चाहिए ऐसा प्यार।
नहीं
अब किसे मरवाना चाहती हो? हा?
काशी, मैं झूठ नहीं बोल रही काशी, प्लीज।
तुम्हें क्या लगता है, हैं? तुम्हारे ये घड़ियाली आंसू हमको पिघला देंगे?
नहीं नहीं नहीं, मैं झूठ नहीं बोल रही।
बंद करो ये नाटक। ना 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 ना, रो मत, रो मत, ना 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 ना, रो मत, रो मत। जिंदगी भर लाश जलाते रहे, लोग रोते थे, हमें फर्क नहीं पड़ा, लेकिन तुम्हारे रोने से हमें फर्क पड़ता है। जानती हो क्यों? क्योंकि हम तुम्हें प्यार करते हैं, हम तुम्हें बहुत प्यार करते हैं,
I'm sorry Kashi, I'm sorry.
हम तुम्हें बहुत प्यार करते हैं
मुझे माफ कर दो।
और हम जानते हैं कि तुम भी हमें प्यार करती हो। जिंदगी हम दोनों के साथ ऐसा खेल खेलेगी हम सोचे नहीं थे। बाबा, गंगा, सब छीन लिया तुमने,
सॉरी
लेकिन फिर भी हम तुम्हारे साथ रहना चाहते हैं। महादेव की कसम, तुम्हारे साथ जीना चाहते हैं।
काशी।
लेकिन महादेव को यह मंजूर नहीं।
नहीं, नहीं, नहीं,
और महादेव का लिखा कोई टाल नहीं सकता।
नहीं, नहीं काशी,
महादेव का लिखा गया कोई टाल नहीं सकता, कोई टाल नहीं सकता, कोई टाल नहीं सकता, कोई टाल नहीं सकता।
नहीं काशी, ऐसा मत बोलो काशी।
पता नहीं ये क्या करता रहता है, जब देखो चम्मच घिसता रहता है।
माँ से पूछना खाने में कितनी देर है। और सुनो, गंगा को वादा किया है, कल ले जाना होगा उसे। और सुनो, बाबा को कहना हमें परेशान ना करे अब, हम बहुत थके हुए हैं। सिर फटा जा रहा है मेरा, थोड़ा दबा दोगी? हाँ, थोड़ा इस तरह। हाँ तो कल बाजार जा रहे हैं ना गंगा के साथ, तो उस वक्त वो भी ले लेंगे। जितना चाहिए उतना ले लेना, ठीक है? <laughs> हाँ।
एक चुटकी रोजाना तुम हंसी दे जाना, मुट्ठी भर कुछ सांसें पास में रख जाना। बिन शर्त जो बांधे हमको वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना। जिस दिन तुम कुछ ख्वाब ना भेजो, नींद मेरी चिढ़ जाती है। जब भी तुम सांसें भेजते हो, उम्र मेरी बढ़ जाती है। तुम तक जो पहुंचा दे मुझको।